Shah Rukh_khan की blockbuster film Jawan पांचवें दिन भी भारतीय box office पर अपना दबदबा बनाए हुए है, नए रिकॉर्ड स्थापित कर रही है और दर्शकों को आश्चर्यचकित कर रही है। एक विस्फोटक विस्तारित शुरुआती सप्ताहांत के बाद फिल्म अब अपने प्रदर्शन के पहले सोमवार को अपनी वास्तविक परीक्षा का सामना कर रही है। Jawan ने उम्मीदों को तोड़ दिया है और Shah Rukh_khan के नेतृत्व में खुद को एक पावरहाउस के रूप में स्थापित किया है। यहाँ तक कि अनेकी अपनी पिछली रिकॉर्ड-ब्रेकिंग फिल्म Pathaan भी टिकट खिड़की पर Jawan ने जो धमाल मचाया, उसा की बराबरी नहीं कर सकी। किसी भी Bollywood Hindi film के लिए एक दिन में सबसे ज्यादा कमाई कराने के बाद फिल्म का लक्ष्य अब अपने पहले सोमवार को भारी सफलता हासिल कराना है। फाइव वेन दिन Jawan की advance booking ने पहले ही भारत में सभी भाषाओं और अवरुद्ध सीटों को छोड़कर 7.10 crores की शानदार कमाई कर ली है। यह आंकड़ा प्रभावशाली से कम नहीं है और 2023 में कई एनी प्रमुख Bollywood रिलीज की शुरुआती दिन की टिकट बिक्री को पार कर गया है। विशेष रूप से यह Pathaan की पहले सोमवार की अग्रिम बुकिंग को भी पीछे छोड़ देता है, जो 5.20 crores के टिकट बेचने में कामयाब रही। इसे परिप्रेक्ष्य में रखने के लिए Pathaan ने अपने सोमवार को सभी भाषाओं में 26.50 crores की कमाई की और Jawan की मजबूत अग्रिम बुकिंग को दिखाते हुए यह आराम से 30 crore का आंकड़ा पार कराने के लिए तैयार है। यह उल्लेख कराना आवश्यक है कि सोमवार के लिए टिकट की कीमतें थोड़ी कम हो गई हैं, जिससे यह उन लोगों के लिए एक आकर्षक विकल्प बन गया है जो सप्ताहांत के दौरान फिल्म देखने से चूक गए थे। परिणामस्वरूप सोमवार को एक मजबूत प्रदर्शन की उम्मीद है, जो box office पर Jawan के असाधारण प्रदर्शन को और मजबूत करेगा। Shah Rukh_khan के नेतृत्व में Jawan रिकॉर्ड्स को फिर से लिख रहा है और साबित कर रहा है कि किंग खान का करिश्मा और स्टार पावर भारतीय सिनेमा की दुनिया में बेजोड़ है। फिल्म की अभूतपूर्व सफलता शहर में चर्चा का विषय बनी हुई है और ऐसा लगाता है कि इस सिनेमाई रथयात्रा को कोई रोक नहीं सकता है।